पाँच अक्टूबर की मंत्रिपरिषद की बैठक दमोह जिले के संग्रामपुर में होगी। राज्य सरकार का रानी दुर्गावती के प्रति सम्मान का ये प्रकटीकरण है। हम सभी जानते हैं कि संग्रामपुर रानी दुर्गावती की राजधानी रहा है। प्रदेश में सोयाबीन उपार्जन के लिए नामांकन की प्रक्रिया आरंभ हो रही है। सभी मंत्री और जनप्रतिनिधि अधिक से अधिक कृषकों का नामांकन सुनिश्चित कराएं, समर्थन मूल्य पर गुणवत्तापूर्ण सोयाबीन उपार्जित किया जाए। अगला रीजनल इण्डस्ट्री कॉन्क्लेव 27 सितंबर को सागर में होगा। इसी क्रम में रीवा, नर्मदापुरम और शहडोल में भी दिसंबर 2024 तक क्षेत्रीय इण्डस्ट्री कॉन्क्लेव आयोजित होंगे। कोलकाता के इंटरेक्टिव सेशन में हुई धर्चा के परिणामस्वरूप प्रदेश में लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश संभावित है, जिससे लगभग दस हजार से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा। देश के 16 प्रमुख उद्योग समूह प्रदेश में इकाइयां लगाने के इच्छुक हैं। इस क्रम में चिरला समूह द्वारा बड़नगर उज्जैन में सीमेंट इकाई लगाई जाएगी। इस वर्ष दशहरा शस्त्र पूजन के साथ मनाया जाएगा। सभी मंत्री अपने प्रभार के जिलों के पुलिस के शस्त्रागार में शस्त्र पूजन करेंगे। नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में पिछले 12 साल में प्रदेश में 14 गुना वृद्धि हुई है। इस दिशा में अगले दो वर्ष में 14 गुना वृद्धि की संभावना है। इसके लिए प्रदेश में निर्धारित कार्ययोजना का क्रियान्वयन सुनिश्चित किया जा रहा है। ग्रामोत्थान अभियान के अंतर्गत जनजातीय क्षेत्रों के इक्यावन जिलों के दो सौ उनसठ विकासखंडों के 500 से कम जनसंख्या वाले गांवों में Ayushman, LPG, mobile medical unit, कौशल विकास, होम स्टे, ग्रामीण विद्युतीकरण, टेलीकॉम गतिविधि जैसे कार्यों को क्रियान्वित किया जा रहा है। विकास और जनकल्याण के लिए क्रियान्वित की जा रही योजनाओं और कार्यक्रमों के हितग्राहियों का ग्रामीणों से प्रत्यक्षतः परिचय व संवाद कराया जाए।
आप चैनल पर नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।